अपिल के बाद आज कर्मचारी अधिकारी फेडरेशन की बैठक दो बजे आयोजीत किया गया है जिसमें देखिए आपके सामने स्क्रीम पर दिखाई पड़ है कि 36 गड़ में अधिकारी कर्मचारी फेडरेशन की हर्तार पर अभी विस संसर बरकरार है कर्मचारी अधिकारी फेडरेशन ने जो बैठक दो बजे बुलाई थी ओ बैठक अभी तक सुरू नहीं हो पाई है पहले ये बैठक तृती वर्ग कर्मचारी संग के कार्यालाय में होना था लेकिन अब उस बैठक का इस्थान बदल दिया गया है बताया जा रहा है कि बैठक पर अडिक रहने का एलान कर दिया फेडरेशन की प्रांती टीम ने जब उन्हें समझाने का प्रयाश किया तो कर्मचारी संगठन की पताधिकारी उग्र हो गए सरगुजा और बस्तर से सेकड़ों की संख्या में पहुचे पताधिकारियों ने बगावात का एलान कर दिया जिसके बाद बैठक में हंगामे की स्थिती बन गई विवात की स्थिती बनते देख बैठक के स्थान को बतला गया खाबर लिखे जाने तक बैठक को दुसरी जगा पर आयुजित करने के लिए करमचारी संख्यठन के पताधिकारियों को जगा बताया गया है बैठक की सुरुवात में ही जैसे ही प्रांती टीम ने एक एक कर जिलत से हैं जो उसके फीट बैग लेना शुरू किया संख्यठन के अन्य पताधिकारी उगर हो गए पताधिकारों ने कहा कि अलग-अलग संख्यठन के पताधिकारी से बात की जानी चाहिए वो हर्तार को लेकर आखिर क्या चाहते हैं उसके बाद धीरे धीरे गतिरोद बढ़ता चला गया बैठक में करमचारी तो यहां तक कहते नजर आए कि जब करमचारी लड़ने के लिए और करवाई सहने के लिए तयार है तो नेतित्व करता क्यों हर्तार से पीछे हटने की बात कह रहा है सरगुजा और बस्तर से आये शेंगधन के प्ताधिकारी फेडरेशन के रुख से काफी नराज दीख रहे थे आपको बता दे कि कर मुख्य मंत्री जी की अपिल के बाद आज फेडरेशन ने आज प्रांती और जीलस सयोजकों की बैठक बुलाई थी बैठक में आपसी सम्म से हर्ताल को लेकर फैसला लिया जाना था लेकिन अब गति रोज बढ़ गया है कर्मचारियों की हर्तार जाली रहेगी आख खत्म होगी इस पर अभी संस्पेंस बना हुआ है तो इस परकार से सात्यों यहां से इस परस्ट हो रहेगी अभी भी जो बैठा के वहां चल रही ह साथ तब तक के लिए साथ यो जय जवा जय शतीस गर्ण जय हिन